Great morning all of you dear student. आज हम सेवन्थ क्लास में हिंदी बी बेटे हिंदी ग्रामर में chapter number twenty four, chapter number twenty four जिसका नाम है पत्र लेखन, इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने संपादक के पास पत्र किया था और आज की वीडियो में हम चैप्टर नंबर ट्वेंटी फोर जिसका नाम है पत्र लेखन, इस चैप्टर में हम करेंगे बेटे वन विभाग अधिकारी को अपने क्षेत्र में वृक्षारोपण का सुझाव देते हुए पत्र लिखना है। इसका मतलब है पत्र किसके पास लिखना है हमें? अधिकारी के पास। और कौन से अधिकारी के पास? वन विभाग के अधिकारी के पास। सुझाव क्या देना है उन्हें? आपका एक क्षेत्र है जिसमें आप उन्हें वृक्षारोपण का सुझाव दे रहे हैं। वृक्षारोपण अर्थात पेड़ों को लगाने का आप सुझाव दे रहे हैं। तो चैप्टर नंबर 24, चैप्टर का नाम क्या है? पत्र लेखन। और इसमें हम पत्र किसके पास लिखेंगे बेटे? अधिकारी के पास। देखिए बेटे टॉपिक क्या है? वन विभाग अधिकारी को अपने क्षेत्र में वृक्षारोपण का सुझाव देते हुए पत्र लिखिए। किसको पत्र लिखना है हमें? वन विभाग के अधिकारी को। टॉपिक क्या है कि अब हमारा जो क्षेत्र है उसमें क्या करना है बेटे? वृक्षारोपण का सुझाव, वृक्षारोपण यानी कि पेड़ों को लगाने का सुझाव दिया गया है वन विभाग के अधिकारी को। तो सबसे पहले देखो लास्ट वीडियो में भी हमने संपादक को पत्र किया था, उसमें स्टार्टिंग में क्या लिखा था बेटे? पता लिखा था, शहर वहां क्या लिखा था? पानीपत। तो सेम ऐसे ही इसमें भी करना है। आप यह पता भी कर सकते हो जो हमने संपादक को पत्र में पता किया था, आप एज it is वो पता भी कर सकते हो। इसमें एक ही पता आप दोनों पत्र में राइट कर सकते हो, अधिकारी के पास पत्र में भी और संपादक के पास पत्र है उसमें भी। शहर हमारा क्या रहेगा? पानीपत। उसके बाद फिर एक लाइन छोड़ देनी है। उसके बाद हमें क्या लिखना है बेटे? दिनांक, यह है अकॉर्डिंग टू डेट आपका रहेगा, जनवरी मंथ है 2022 है। फिर एक लाइन आप छोड़ दोगे। उसके बाद हमें क्या लिखना है? सेवा में निदेशक महोदय, वन विभाग, शहर में कोई बदलाव नहीं होता, जो शहर आप यहाँ लिखोगे वह यहाँ ही भी वही रहेगा। तो यहाँ पानीपत लिखा है तो यहाँ भी क्या आएगा? पानीपत। ठीक है, यानी कि इसमें एक पता हमें हमारा हो गया, दूसरा हमें जिसके पास पत्र लिखना है वो हो गया, ये हमें नहीं लिखना है, पानीपत शहर लिखना है। उसके बाद हमारा क्या रहेगा? विषय। विषय क्या है? वृक्षारोपण हेतु सुझाव हमारा विषय रहेगा, वृक्षारोपण हेतु सुझाव। फिर एक लाइन छोड़कर हमें क्या स्टार्ट कर देना है? महोदय लिखना है। उसके बाद <clears throat> सबसे पहले जब हम अधिकारी को पत्र लिखते हैं तो फर्स्ट लाइन रहती है पते से रिलेटेड। जैसे देखो इसमें जैसे द्वारका राजापुरी उत्तम नगर नई दिल्ली है, नई दिल्ली में ना द्वारका। तो यहाँ इन्होंने लिखा मैं द्वारका सेक्टर बारह का निवासी हूँ, लेकिन आप यहाँ पानीपत लिखोगे तो आप यहाँ लिख सकते हो कि मैं पानीपत का निवासी हूँ। हमारे क्षेत्र में कई ऐसे स्थान हैं जो खाली पड़े हैं। तो यहाँ पर वृक्षारोपण का सुझाव है ना, तो यहाँ पर ये दिखाया गया हमारे क्षेत्र में कई ऐसे स्थान हैं जो बिल्कुल खाली पड़े हुए हैं। खाली जगह समझकर लोग उन स्थानों पर कूड़ा कचरा फेंक कर गंदगी फैला रहे हैं और जो स्थान खाली पड़ा है लोग क्या कर रहे हैं, उनमें कूड़ा कचरा फेंक देते हैं। कुछ असामाजिक तत्व उन जगहों पर गैर कानूनी गतिविधियों के लिए भी प्रयोग कर रहे हैं। तो कुछ असामाजिक तत्व यानी कि जो शरारती व्यक्ति हैं वो उन जगहों का प्रयोग गैर कानूनी कामों के लिए भी कर रहे हैं। बदबू और बदमाशों के डर के कारण यहाँ के निवासियों का जीना मुश्किल हो गया है। एक तो बदबू आती है क्योंकि कूड़ा कचरा फेंक दिया जाता है, दूसरा बदमाश आते हैं वहां पर, असामाजिक तत्व शब्द यूज किया गया उनके लिए, तो इनके डर के कारण यहाँ के जो निवासी हैं उनका जीना मुश्किल हो गया है। उसके बाद हमें अनुच्छेद बनाना है। हम सभी निवासियों का यह सुझाव है कि यदि हम और आप मिलकर इन स्थानों पर वृक्षारोपण कर दें तो ये स्थान भर जाएंगे। तो यहाँ सुझाव सुझाव ही तो देना ना मैं इस पत्र में कि यदि हम और आप सभी मिलकर इन स्थानों पर पेड़ लगा दें तो ये स्थान भी भर जाएंगे और वातावरण भी प्रदूषित नहीं होगा, लोग कूड़ा कचरा नहीं फेंक पाएंगे, बदबू नहीं आएगी। स्वच्छता और हरियाली के कारण चहल पहल रहने से असामाजिक तत्व भी गलत कार्य नहीं कर पाएंगे। स्वच्छता रहेगी, हरियाली रहेगी, चहल पहल रहेगी, लोग का आवागमन रहेगा, तो जो असामाजिक तत्व हैं, जो बदमाश हैं, वो भी गलत कार्य नहीं कर पाएंगे। लोग शुद्ध हवा और स्वच्छ वातावरण में सांस ले सकेंगे। लोगों को शुद्ध हवा मिलेगी हरियाली के कारण और स्वच्छ वातावरण मिलेगा तो उससे वो अच्छे से सांस ले पाएंगे। कृपया इस सुझाव को निवेदन मानकर शीघ्र ही इस दिशा में कदम उठाएं। तो इस सुझाव को निवेदन रिक्वेस्ट मानकर क्या करें, इस दिशा में कोई सही कदम उठाएं, यानी कि यहाँ पर वृक्षारोपण करें जो खाली स्थान है। उसके बाद आपको लिखना है सद धन्यवाद, भवदीय, और नीचे आप अपना नाम राइट करोगे। तो आज हमने ये पत्र राइट करना है बेटे नोटबुक में और अच्छे से राइट करना है। पहले पता, फिर लाइन छोड़ देनी है, फिर दिनांक, फिर लाइन छोड़ देनी है, फिर सेवा में निदेशक महोदय, वन विभाग, पानीपत, फिर लाइन छोड़ देनी है, फिर विषय लिखना है वृक्षारोपण हेतु सुझाव, फिर लाइन छोड़ देनी है, फिर महोदय लिखकर यहाँ हम जैसे कोमा लगाएंगे तो इतना नीचे स्पेस छोड़कर यहाँ से हम इसको लिखना स्टार्ट करेंगे। तो बेटे आज हमने पत्र किया वन विभाग के अधिकारी को, जिसमें सुझाव दिया गया कि जो खाली पड़ा स्थान है अगर उस स्थान पर कुछ पेड़ लगा दिए जाएं तो वातावरण भी स्वच्छ होगा, ताज़ी हवा सांस लेने में फायदेमंद होती है तो ताज़ी हवा मिलेगी, और जो समाज असामाजिक तत्व है यानी कि जो बदमाश वगैरह वहाँ जाकर गलत कार्य करते हैं तो वह भी बंद हो जाएगा। तो यह पत्र था अधिकारी के पास। इस पत्र को आप सब अपनी नोटबुक में राइट करेंगे अकॉर्डिंग टू वीडियो और इसको अच्छे से बेटे समझेंगे। अगर कोई डाउट है तो बार बार आप वीडियो को देखेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम अनुच्छेद स्टार्ट करेंगे बेटे।